हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं बनाऊंगी karela bharwa, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो अगर आपके घर में कोई कड़वेपन की वजह से करेला नहीं खाता है तो इस रेसिपी को आप ज़रूर फॉलो कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे करेले को अच्छे से धो लिया है। करेले को अच्छे से धोना बहुत ज़रूरी है और इसके आगे पीछे से थोड़ा थोड़ा हम कट कर लेंगे। और करेले को हमने तीन पीस में कट कर लिया है। तो मेरे पास ये थोड़े बड़े साइज़ के करेले थे तो मैंने इसे तीन पीस में कट कर लिया है। अगर आपके पास इससे छोटे साइज़ के करेले हैं तो आप इसे दो पीस में भी कट कर सकते हैं। तो सारे करेले को हमने अच्छे से कट कर लिया है और अब चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पे हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें एक एक करके सारे करेले की पीसेस को हम डालेंगे और इसके बाद हम डालेंगे इसमें एक गिलास पानी। पानी हमें इसमें उतना डालना है जितने में कि ये सारे करेले अच्छे से इसमें डिप हो जाए। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी haldi powder, आधी छोटी चम्मच और, और एक छोटी चम्मच नमक। और नमक और हल्दी डाल के करेले को हम उबालेंगे, जिससे कि करेले की जो कड़वेपन है ना वो बिल्कुल भी नहीं रहेगी। तो इस स्टेप को करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे एक बॉईल आ चुकी है और आप देख सकते हैं कि हल्दी नमक की वजह से पानी की कलर भी कितनी डार्क हो गई है। तो अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे मीडियम और मीडियम फ्लेम पे अब हम इसे पाँच से छः मिनट पकाएंगे जब तक कि करेले हमारे अच्छे से पक नहीं जाते। तो यहाँ पे पूरे पाँच मिनट हो चुके हैं। तो एक बार हम यहाँ पे चेक कर लेंगे कि करेले हमारे अच्छे से पके हैं कि नहीं। तो यहाँ पे करेले अच्छे से पक चुके हैं और आप देख सकते हैं कि करेले की कलर जो भी है वो भी बिल्कुल चेंज हो चुकी है। तो अब यहाँ पे हम एक एक करके सारे करेले एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ मैंने सारे करेले एक प्लेट में निकाल लिए है और इसे अब हम दस से पंद्रह मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे कि ये जब तक कि ये पूरी तरह से ठंडे नहीं हो जाते। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं, करेले हमारे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि करेले के जितने भी बीज हैं उसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो एक चाकू या किसी भी चम्मच की हेल्प से हम इसके बीज से सारे बीज निकाल लेंगे करेले के।
तो आप देख सकते हैं इसी प्रोसेस में आप भी करेले की सारे बीज निकाल लीजिएगा, बिल्कुल इसी तरह। तो यहाँ पे मैं एक एक करके सारे करेले से उसके बीज निकाल लूँगी। और आप घर में एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। यहाँ पे मैंने सारे बीज निकाल लिए हैं और अब हम इसकी एक महीन पेस्ट तैयार कर लेंगे। और यहाँ पे सारे करेले के बीज निकल चुके हैं, तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो एक कढ़ाई में मैं लूँगी यहाँ पे तेल। तो जितने में आपकी करेले अच्छे से फ्राई हो जाए आप उतना तेल ले सकते हैं। और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगी। यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि थोड़ी सी तेल डाल के इसे फ्राई करते हैं, जिसकी वजह से करेले की जो कड़वापन है वो नहीं जाती है। तो यहाँ पे इसे डीप फ्राई करना करेले को बहुत ज़रूरी है, जिससे कि करेले की जो कड़वेपन है वो बिल्कुल नहीं रहेगी। तो यहाँ पे एक साइड से थोड़े पक चुके हैं, तो मैं इसे पलट दूँगी। तो लगभग यहाँ पे दो से तीन मिनट मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे छोड़ दिया था। तो करेले हमारे एक साइड से पक चुके हैं और भी। तो इसी तरह हम करेले को पलट पलट के अच्छे से पका लेंगे। तो करेले को यहाँ फ्राई करना भी बहुत ही ज़रूरी है। जब तक कि हमारे अच्छे से करेले नहीं फ्राई हो जाते तब तक हम करेले को फ्राई करेंगे। और थोड़े से टाइम आपको लगेंगे यहाँ पे करेले को फ्राई करने में, पाँच से सात मिनट आपको लग जाएँगे। तो यहाँ पे हमारे करेले अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो मैं एक एक करके सारे करेले एक प्लेट में निकाल लूँगी। और अब हम उसी गर्म तेल में यहाँ पे डालेंगे panch foran. Panch foran की रेसिपी अगर आपको जाननी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। और जब इससे अच्छी खुशबू आने लगेगी फिर मैं इसमें डालूँगी एक बड़ी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। और इसे हाई फ्लेम पे मैं पंद्रह से बीस सेकेंड ही कंटिन्यू चलाते हुए पकाऊँगी। यहाँ पे गैस की फ्लेम को आप मीडियम कर दीजिए। और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी कलर के हिसाब से हल्दी पाउडर। आप जितना तीखा खाती हो उस हिसाब से मिर्ची पाउडर। मैंने इसमें काश्मीरी लाल मिर्च भी थोड़ी डाली थी, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और मसाले हमारे जले नहीं, इसके लिए इसमें थोड़ा सा मैं पानी डालूँगी। और इन सभी मसालों को मैं ऑयल ऊपर आने तक पका लूँगी। तो मीडियम फ्लेम पे ही हमें मसाले को भूनना है।
तो लगभग यहाँ पे दो मिनट लगे हैं मसाले को भूनने में। तो मैं इसके बाद इसमें डाल दूँगी एकदम महीन कटी हुई टमाटर। और इसे भी मैं दो से तीन मिनट जब तक ये अच्छे से पक नहीं जाते मैं पका लूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तीन मिनट लगे हैं टमाटर को पकने में और ऑयल भी पूरी ऊपर आ चुकी है। तो इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी पिसी हुई प्याज और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और इसे भी प्याज को पकने में थोड़ी टाइम लगती है, तो यहाँ को, यहाँ आपको तीन से चार मिनट लग जाएँगे। तो यहाँ पे दो मिनट हुए थे तो प्याज हमारे अभी अच्छे से नहीं पके हैं, तो इसे दो से तीन मिनट और मैं पका लूँगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑयल साइड से पूरी ऊपर आ चुकी है। तो प्याज भी हमारे अच्छे से पक चुके हैं। तो इसके बाद मैं डाल दूँगी यहाँ पे सरसों की पेस्ट। तो पीली वाली जो सरसों आती है ना, उसी को आपको पीस लेना है। तो मैंने यहाँ पे चार बड़ी चम्मच डाली है और सरसों को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस दो से तीन मिनट हाई फ्लेम पे मैं इसे पकाऊंगी। तो लगभग यहाँ पे तीन मिनट हो चुके हैं और सरसों भी हमारी अच्छे से पक गई है। आप देख सकते हैं कि साइड से ऑयल ऊपर आ गई है। तो इसके बाद हम डाल देंगे इसमें करेले की बीज, जिसे हमने एकदम महीन पीस लिया था। इसे आपको पूरी डालनी है और बिल्कुल थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल के अच्छे से क्लीन करके हम इसमें डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। तो इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, इसे आप दो से तीन मिनट पकाएंगे, उसके बाद इसके सारे ऑयल ऊपर आ जाएंगे। तो यहाँ पे दो मिनट हुए हैं तो ये थोड़े से और पकेंगे। पूरे चार मिनट लगे हैं यहाँ पे मसाले को पकने में। ये अच्छे से पक चुके हैं। आप देख सकते हैं कि कढ़ाई से मसाले बिल्कुल अलग हो चुके हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे, इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। तो यहाँ पे मसाले हमारे अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो इसे एक बार अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसे करेले में भरेंगे। karela bharwa है तो मसाले को तो हमें करेले में भरना ही है। तो किसी भी चम्मच की हेल्प से अच्छे से प्रेस करते हुए हम सारे करेले को भर लेंगे। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको कहीं भी बनाने में प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं हमेशा रिप्लाई करूँगी। तो सारे करेले हमने अच्छे से भर लिए हैं और इतने इतने मसाले हमारे बच गए हैं। इसे आप किसी भी ग्रेवी में यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.